कैसे हो दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के उपर दोस्तो डिस्क्रिप्शन में वाटसप ग्रूप और टेलेग्राम का लिंक दिया गया है किसी को भी हमारे साथ जुड़ना हो तो वो लिंक के उपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे यहाँ पर जो भी अनालिसिस कर रहा हूँ वही अनालिसिस सिखा भी रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वो वीडियो पर आप ज़रूर देखेगा बहुत यह अच्छा फाइदा होगा आपको HDFC MC का आज जो आपको डाउनफॉल देखने को मिल रहा है वो एक डिल थी उसकी वज़े से प्राइज में इतना गिरावट हमें देखने को मिला है तो बहुत ही बढ़िया चार्ट का स्ट्रक्चर है कोई भी खराबी देखने को नहीं मिल रही है अभी भी स्टॉक से एक छोटी सी रेंज में गूम रहा है और विकली चार्ट भी देखता हूँ मैं तो अभी भी चार्ट के स्ट्रक्चर बढ़िया है कोछ ऐसी गड़बड दिखाई नहीं दे रही है सो डेली चार्ट के उपर चार्ट का अगर मैं स्ट्रक्चर देखता हूँ तो अभी जिस तरह का आज का ये करेंट मर्केट प्राइस है 2,905 रुपिस ठीक है सो मेरे हिसाब से यहाँ पर करेंट मर्केट प्राइस पर ही किसी को बाइंग करना हो तो आप जरूर से बाइंग कर सकते हो लेकिन आपको स्टॉप लोस लगाना पड़ेगा 2,800 का क्लोजिंग बिजिस के उपर सो जब तक वो कैंडल क्लोज नहीं होता है तब तक आपको वेट करना पड़ेगा और तो 100 रुपेश का रिस्क अगर किसी को भी लेना हो तो आप जरूर से ले सकते हो HDFC, AMC के अंदर बहुती बड़िया कंपनी है ये मैं पर्सनली ट्रेक कर रहा हूँ और यहां से अगर ये स्टॉक्स ने हायर लिवल्स दिखाया तो फिर से 3200 तक जाने का पूरा दमखम है इस स्टॉक के अंदर सो रिस्क रिवर्ड रेश्यो काफी अच्छा बना हुआ है सो जिस तरह से मैंने बताया है उस तरह से किसी को भी काम करना हो तो आप जरूर से काम कर सकते हो पैसा आपका जरूर बनेगा पैरी है तो लाइव सेसन में आके आप जरूर मुझे क्वेशन पूछ सकते हो और सीखिए सीखने के बाद काम कीजिए मैं जो भी अनालिसिस कर रहा हूं उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है वो वीडियो देखे नौलेज एक्वाइर कीजिए फिर काम कीजिए कोई भी एक मेंटर चूस कीजिए सीखियो और सीखने के बाद काम कीजिए गुट बाई फ्रेंड्स टेक केर बाई बाई